अलो बच्चों, वल्कम टूडेज एडिशन, आज हम लोग सॉल्व कर रहे है आरे सगरवाल का लेटेस्ट एडिशन आप निव कॉंपोजिट मैथेमेटिक्स फॉर आज के एक्सरसाइज है एक्सरसाइज 65 जो कि चैप्टर 18 यानी टाइम का पाट है तो बच्चों आप जानते हैं कि जरूर हम लोग जो भी क्वेशन है इस एक्सरसाइज कॉंपीट स्टेप बाई स्टेप सॉल्व करने वाले है तो कोई भी स्टेप मिस्स मत कीजिए, लास्ट तक वीडियो को जरूर देखे पुराने वीडियो अगर नहीं देखे है प्रे लिस्ट में जाके पुराने एक्सरसाइज का सल्यूशन भी चेक आउट कर ले और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हर एक एक्सरसाइज का सल्यूशन हम लोग इसी चैनल में लाने वाले है वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले और आपका कॉमेंट जरूर दे बच्चो तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे है एक्सरसाइज सिक्स्टी फाइव क्वेशन वान तो ये चैप्टर जो है ये एक्सरसाइज जो है इस इस अबाट कॉन्वर्शन तो first question is convert the following into hours, right? कुछ दिया हुआ है इसको hours में convert करना है तो हम लोग एक एक करकि इसको solve करते है, right? 1a हम लोग solve करते है इसको कैसे करना है? जैसे हम लोग आप देखने होंगे लास्ट एक्सरसाइज में हम लोग units conversion किये थे तो वह ऐसी करना है इसको तो four days, right, तो इसमें one day में हमको लिखना है, one day का में कितना hours होता है, तो we know one day इसमें लिखना है, we know one day is 24 hours, ठीक है, therefore, यह सब में लिखना है, one day is 24 hours, यह सब में लिखना है, right, तो four days is equal to four into one day, ठीक है, अब one day के बराबर कितना है, वो यहाँ, replace करके इसको लिखना है, तो four into 24 hours, right, तो अब देखे, day से हम already hours में आ गया है, right, तो hours मेरा unit fix हो गया, तो यह four into 24 जो है, इसको हम multiply करके 96 लिखना है, unit hours, तो I will get, क्या हम गत करगा, four days is equal to 96 hours, ठीक है, similarly question B देखे, question B है, seven days, तो यह portion first लिखी लेना है, we know one day is 24 hours, इसके बाद लिखना है, therefore, seven days, that is equal to कितना है, seven into one day, ठीक है, अब unit को हम अलग कर लिए, one day, ठीक है, अब seven into, इतना जो portion है, one day का, इसको हम लोग replace कर दे रहे, by, हम जानते है, one day is equal to 24 hours है, तो इसको हम लोग replace कर देते है, seven into 24 hours, ठीक है, अब seven into 24 क्या है, राफ में हम लोग कर लिए, 24 into seven, seven fours are 28, seven twos are 14, 15, 16, so that is equal to 168 hours, ठीक है, clear, right, next हम लोग आ जाते है, question C, similarly, one C में लिखे, one day, 16 days, तो 16 days को हम लोग लिखेंगे, 16 days is equal to 16 into one day, right, so that is equal to 16 into one day के बदले में हम लोग लिखेंगे, 24 hours, तो यहाँ पर लिखेंगे, since, यह symbol का मेनिग है, since, ठीक है, यह symbol, दो dot नीचे यहाँ पर, that is therefore, ठीक है, since है, दो dot उपर, एक dot नीचे, since, one day is equal to 24 hours, ठीक है, यहाँ हम लोग लिखेंगे, so 16 into 24 हम लोग को यहाँ करना है, तो 16 into 24 हम रफ में solve कर लेते है, 16 into 4 कितना है, 64 हो गया, और 16 into 2 is 32, 4, 8, 3, ठीक है, so this is equal to 384 hours, ठीक है, clear, right, next हम लोग, C में चल ले आते है, C हो गया, 1D, तो 1D रेखे, similarly 20 days, 20 days हम लोग लिखेंगे, that is equal to 20 into 1 day, ठीक है, that is equal to 1 day के बाद ले हम लोग लिखेंगे, 20 into 24 hours, ठीक है, since, one day is 24 hours, तो 20 into 24 किया है, 2 into 24, 20 को हम 10 into 2 लिख सकते है, तो 10 into 2 into 24 hours, तो 2 into 24 हो गया, 48 into 10 हो जाएगा, 480 hours, ठीक है, right, next, अब ये थर, घान लिजे, इसमें है, 3 days, 18 hours, ठीक है, इसको ऐसे लिखना है, 3 into 1 day plus 18 hours, ठीक है, अब 3 into 1 day, इतना portion में हम लोग इसको hours में convert कर रहा है, 3 into 24 hours plus 18 hours, तो जब भी addition, subtraction हो रहा है, units मेरा same होना चाहिए, तो hours हम कर दिये, right, तो 3 into 24 hours, ये मेरा हो गया, 24 into 3, that is equal to 72, ठीक है, 72 hours, और 18 hours as it is, हम लोग लोग लिखेंगे, हो गया, अब 70 or 10, 80 or 10 हो गया, 90 hours, ठीक है, clear, तो इसको ऐसे convert करके इसमें लिखना है, right, 1F, similar problem है, 2 days, 6 hours, इसको हम लोग लिखेंगे, 2 into 1 day, plus 6 hours, ठीक है, unit अलग है, तो अभी add नहीं हो रहा है, तो इतना जो portion है, इसको हम लोग लिखेंगे, bracket में, 2 into 1 day हो गया, 24 hours, plus 6 hours, ठीक है, clear, now 24 into 2 हो गया, 48 hours, plus 6 hours, ठीक है, तो 48 plus 6 हो गया, 54 hours, तो correct answer हो गया, 54 hours, right, okay, next हम लोग आ जाते है, question 2, तो question 2 similarly, minutes में convert करना है, right, तो 2 ए देखे, 8 hours, 8 hours को हम लोग लिखेंगे, minutes में ले जाना, that is 8 into 1 hour, that is equal to 8 into 1 hour बराबर कितना है, 60 minute, ठीक है, यहा अट लिखेंगे, since 1 hour is equal to 60 minute, ठीक है, अब 8 into 60 हो गया, 6 8s of 48 into 10, 480 minute, ठीक है, clear, next हम लोग आ जाते है, question 2B, 12 hours, similarly, इसको से लिखेंगे, 12 into 1 hour, that is equal to 12 into 6, 1 hour के बराबर के बराबर, 60 minute, since करके यहा, सें चिज लिखेंगे, लिखेंगे, that is equal to 12 into 6, मतलब 12 6 जा हो गया, 72 into 10, 720 minute, ठीक है, 2C, 2C में लिखेंगे, 24 hours, 24 hours is equal to 24 into 1 hour, that is equal to 24 into 60 minute, ठीक है, 24 into 6 हो गया, 144 into 10, 1440 minute, ठीक है, clear, 24 into 6, 6 4s are 24, 6 2s are 12, 14, 144 into 10, 1440 minute, ठीक है, clear, right, next हम लिखेंगे आजाते है, 2D, इसको shift कर लोते है, next हम लिखेंगे, 2D, 4 hours, 10 minutes, तो इहां देखेंगे, इसको minute में convert करना है, ठीक है, तो 4 hours, 10 minutes, sorry, इसको, 10 minutes, ठीक है, इसको हम लिखेंगे, 4 hours plus 10 minutes, ठीक है, तो इसमें 4 hours portion को, हम लोग minutes में कर दाते है, 4 into 60 minute plus 10 minute, ठीक है, तो 4 into 60 कितना हो जया, 4 into 60, 6 पोज़ा, 24 into 10, 240 minute plus 10 minute, ठीक है, तो final answer is 250 minute, ठीक है, next हम लोग लोग आजाते है, 2E, इसमेल है, 6 hours, 50 minutes, 6 hours, 50 minute, इसको, हम लोग लिखेंगे, 6 hours plus 50 minute, ठीक है, ठीक है, 6 hours को, हम लोग लिखेंगे, 6 into 1 hour, 1 hour is equal to 60 minute plus 50 minute, ठीक है, तो 6 into 60, 6 into 60 हो गया, कितना, 66 or 36, 360 minute plus 50 minute, तो ये हो जाएगा, 460 plus 50 हो गया, 110, तो 410 minutes, ठीक है, ठीक है, ठीक है, next हम लोग आजाते है, question number F में, तो question F देकिये, 2F, 11 hours 25 minute, ठीक है, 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 मतलब 660 minute plus 25 minute, so 60 and 25 होगे 85, मतलब 685 minute, ठीक है? नेक्स थामलब आजाते है, 2G में, 14 hour 5 minutes, 14 hours 5 minute, ठीक है? इसके बाद 14 hours को convert कर रहा है, 14 into 1 hour is 60 minute, 14 into 60 minute plus 5 minute, ठीक है? ठीक है, 14 into 6, ठीक है, 14 into 6 मतलब 7 into 2 into 6, ठीक है? 42 into 2 होगे, 84, 84 into 10, 840 minute plus 5 minute, which is equal to 845 minute, ठीक है? ये करेक्ट आंसर होगे. नेक्स हम को आते है, 2H में, ठीक है, 2H में हम लोगा आते है, 16 hours 30 minute, ठीक है? ठीक है, ठीक है, 16 into 1 hour, 1 hour होगे, 60 minute, ठीक है, ठीक है, करेक्ट, ठीक है? ठीक है, 16 into 6, ठीक है? 60 and 30 हो गया, 90, 990 minutes, right, 2i, 20 hours, 20 minute, that is equal to 20 hours plus 20 minute, 20 hours, 1 hour हो गया, 60 minute, 20 into 60 minute हो गया, plus 20 minute, ठीक हो, 20 into 60, 6, 2 is a 12, बुसके बाद 2, 0, 1200 minute plus 20 minute, ठीक हो, 1200 and 20 minutes is the final answer, right, next अमनो गा जाते है question number 3 में, ठीक हो, question 3 गया, convert the following seconds में करना है, right, ठीक हो, same type of problem seconds, so 3 है, 16 minute is equal to 16 into 1 minute, 1 minute is equal to 60 seconds, ठीक हो, since यहा लिख दिना है, 1 minute is 60 seconds, ठीक हो, 16 into 6, 16 into 6 अगर अपड़ेंगे, राफ में हम कर लाते, 6 is equal to 36, 6 and 3, 9, 906 into 10, 960 seconds, ठीक हो, next 3B, 23 minute, similarly, that is 23 into 1 minute, that is equal to 23 into 1 minute के बाद लाद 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 लादे, 23 into 6, 6, 3 is 18, 6, 2 is 12 and 1, 138, so this is 1380 seconds, ठीक है, next SC, 6 minute, 45 seconds, ठीक हो, इसको हम भी लिखेंगे, 6 minute plus 45 seconds, ठीक है, यह पर 6 minutes के बाद लाद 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 6 into 60, 1 minute के बाद लाद लाद 60 seconds आगया, plus 45 seconds, ठीक है, 6 is 36 into 10, 360 seconds plus 45 seconds, ठीक है, तो 360 and 45 होगा, 405 होगा, 405 seconds, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, D में, 3D, ठीक है, ठीक है, तो 3D देखिये, 8 minute 30 seconds, इसको हम भी लिखेंगे, 8 minute plus 30 seconds, ठीक है, ठीक है, यहाँ आपको लिखेंगे, 8 into 1 minute था, 1 minute होगे, 60 seconds, plus 30 seconds, ठीक है, यहाँ आपको लिखेंगे, since 1 minute is equal to 60 seconds, ठीक है, 8 into 66, 6 side is 48, 58 मतलब 480 seconds plus 30 seconds. 80 and 30 हो गया, एक सो 10, जो चार सो से एड हो जाएगा, that is equal to 510 seconds. 10 minutes, 16 seconds, 10 minute plus 16 seconds, that is equal to 10 minute, minute मतलब into 1 minute, 60 seconds, 10 into 60 seconds हो गया, plus 16 seconds, 10 into 60 हो गया, 6 seconds, plus 16 seconds, 616 seconds हो गया, ठीक है, clear, right, last problem 3F, 5 hours, इसको seconds में ले जाना है, ठीक है, ठीक है, so that is 5, 6, 300 into 1 minute, which is equal to 300 into 60 seconds, since 1 minute को हम कानबट करें, 1 minute is 60 seconds, ठीक है, तो 6 into 3 हो गया, 18 और 3 zero हो गया, 18,000 seconds, ठीक है, which is the correct option in this case, तो बच्चो, this was the last question of the exercise, अगर आपको अच्छा लगा है, तो जरूर चैनल को सब्स्राइब कर ले, क्योंकि हर एक exercise का solution है, हम लोग इसी चैनल में upload करने वाले है, thank you for watching, Hello बच्चो, तो आज के, इसमें हम लोग बता रहे हैं कि, आज class 4 का mathematics का new composite maths का पूरा solution, R.S. अगरवाल का टिवीज हो चुका है, coupon book से, और इसमें पूरा step by step solutions, all chapters का किया हुआ है, जितना भी shortcuts, methods है, हम लोग इसमें पूरा बताया है, तो इसमें देखिए, contents में पूरा 1 से लेके, question chapter 20 तक का भी, पूरा, हम लोग solution किये है, step by step दिया हुआ है, एक से पहले इसका exercises दिया हुआ है, जिसे आपको पूरा exercise questions मिल जाएगा, जो आप खुद भी solve कर सकते हैं, उसके बाद आपका solutions में देखिए, पूरा step by step solutions इसमें दिया हुआ है, हर एक step कैसे आया है, वो भी इसमें दिखाया हुआ है, जैसे इसमें आप देखिए, इसमें पूरा plus minus हर एक step का solution दिया हुआ है, इसमें multiplications का भी हर एक step दिखाया हुआ है, तो पूरा step by step दिखाया हुआ है, जो questions है, उसको करके rough work में भी कैसा है है, वो भी दिखाया हुआ है, और visuals में भी आपका drawings करके fractions का जैसे है, units का problem से इसको भी दिखाया हुआ है, इसमें हम कुछ-कुछ page दिखा रहा है, जैसे factors and multiples का भी questions दिया हुआ है, chapter class 4 का, इसमें exercise minding का हर एक का, इसमें ऐसे solutions किया हुआ है, और इसमें rough में भी करके दिखाया हुआ है, कि आपका कैसे हर एक step आया है, तो आपको पूरा समझने में भी आसानी होगा इसमें, यह देखे, decimals का भी details solution इसमें किया हुआ है, इस chapter में, यह money का chapter दिखा रहा है, तो money का chapter में भी देखे, हर एक question का, इसमें पूरा details में दिया हुआ है, rough work करके भी दिया हुआ है, तो आपको एकदम समझने में पूरा clarity रहेगा, तो बच्चों इसमें हम लोग कुछ-कुछ pages दिखा रहा है, यह पूरा book आपका Amazon में available है, लिंक दिया हुआ है description में, तो जरूर link में, यह आपका book का link है, description में भी दिया हुआ है, class 5 का भी solutions है, इसके साथ-साथ class 4 का भी आप निकल चुका है, तो link को भी जाके आप पूरा book देख सकते हैं, और अगर आप kindle का member है, तो इसमें आप पूरा free में book को पर सकते हैं, thank you.